हम लोग shrimad bhagavad gita के आठवें अध्याय के सत्रहवें श्लोक को देख रहे हैं। सोलहवें में भगवान ने कहा, आ ब्रह्म भुवना लोकाः पुनरावर्तिनो अर्जुन माम उपेत्य तु कौन्तेय पुनर्जन्म न विद्यते। इस जगत में, इस ब्रह्मांड में आ ब्रह्म भुवना लोकाः अर्थात ब्रह्मलोक पर्यंत जितने भी लोक हैं वह पुनरावर्तिन, वहां पे पुनरावृत्ति होती, बार बार जन्म लगा रहता है। हे अर्जुन, माम उपेत्य तो कौन्तेय, किंतु हे कौन्तेय मुझको प्राप्त करके पुनर्जन्म न विद्यते, दोबारा जन्म नहीं होता है। अब कुछ लोग अगर ऐसा कहें कि यह भी तो सुना गया है कि ब्रह्मलोक में जाने के बाद सन्यासीगण जो होते हैं उनका मृत्यु नहीं होती, हम तो ऐसा सुने हैं, शास्त्र में कुछ उल्लेख है ऐसा, तो आप ऐसा क्यों कह रहे हैं कि ब्रह्मलोक में जाकर पुनरावृत्ति होती है? क्या, क्या ब्रह्मलोक में जाकर सन्यासियों की पुनरावृत्ति असंभव नहीं है? ना, असंभव नहीं। क्या, क्या ब्रह्मलोक में जाकर हाँ पुनरावृत्ति नहीं होना असंभव नहीं है? चलिए सिंपल शब्द में कहें, क्या ऐसा नहीं है कि ब्रह्मलोक में जाकर के व्यक्ति की पुनरावृत्ति ना हो? हम ये भी सुन रहे हैं कि वहां तो लोग बहुत मतलब जाते मरते हैं, यह भी सुनते हैं कहीं कहीं जाकर कि वहां पे तो कोई शोक नहीं है, तो मृत्यु नहीं है, ऐसा श्लोक सुनते हैं शास्त्र में। तो आप ये क्यों कह रहे हैं कि ब्रह्मलोक में जाकर के भी व्यक्ति की पुनरावृत्ति होती है? लिंक समझ में आ रहा है, लिंक बड़ा इंटरेस्टिंग है। ऐसा भी सुना जाता है कि वहां कोई शोक नहीं है, तो जब मरेगा तब ना शोक होगा, शोक नहीं है, अभय का स्थान है, मृत्यु का स्थान, वहां मृत्यु नहीं होती है, ऐसा सुना है हमने। तो फिर ये चक्रवर्ती बात कहते हैं, तो कोई मान लो संशय करे कि क्या ऐसा संभव नहीं है कि वहां पुनरावृत्ति ना हो? Is it not, is it impossible that there is no repetition of birth and death? दो बार ना लगा देंगे तो प्लस हो जाएगा। नहीं, मेरी भाषा समझ में आ रही है? क्या ऐसा हो नहीं हो सकता कि वहां पे पुनरावृत्ति ना हो? एटा होते ना पारे, ओखाने पुनरावृत्ति होबेन ना। आप समझ आ गया?
और श्रीधर स्वामी पाद कह रहे हैं कि वो हम पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। ये लिंक समझ लीजिए। तो अब ये समझाने के लिए कि नहीं, ब्रह्मलोक में भी पुनरावृत्ति होती है, इसलिए ब्रह्मा जी का आयु बता रहे हैं कि भैया इतने समय बाद पुनरावृत्ति होती है। कुछ लिंक समझ में आ रहा है? अगर आप सोचो, संशय करो कि हो सकता है कि ब्रह्मलोक में भी व्यक्ति को मुक्ति मिल जाए, दोबारा जन्म ना मिले, हो सकता है कि ब्रह्मलोक में शाश्वत जीवन मिल जाए। अरे समान शब्द में कहें कि हमने सुना है कि ब्रह्मलोक में मृत्यु होती है, सुना है, ऐसा है नहीं, कोई संशय करे कि हम ब्रह्मलोक में मृत्यु नहीं होती है, तो क्या ब्रह्मलोक में शाश्वत जीवन संभव नहीं है? तो इसको क्लैरिफाई करने के लिए भगवान बोल रहे हैं कि नहीं, ब्रह्मलोक में भी शाश्वत जीवन नहीं है। लंबा बहुत है तो रेफरेंस फ्रेम से देखेंगे यहाँ से तो लगेगा हाँ भाई शाश्वत जीवन है, लेकिन शाश्वत नहीं है। और इसी कारण से एक टाइम लिमिट बता रहे हैं, बहुत लंबी टाइम लिमिट है, लेकिन ब्रह्मा जी की परम आयु भी सीमित है, वह शाश्वत जीवन नहीं है, इसलिए उसको भी अशाश्वतम ही कहा जाएगा। अच्छा, एक चीज और बता सो, सो, सोच लीजिए, कहेंगे आपके वहाँ बीमारी तो नहीं होती, सत्य बात है, लेकिन जो असीमित सुख है उसकी तुलना में कोई भी सीमित सुख दुख है कि नहीं है। जैसे कोई व्यक्ति कुछ खा रहा है और उसमें वो संतुष्टि का अनुभव करता है, दूसरा व्यक्ति और अधिक रुचिपूर्ण चीज खा रहा है, कह रहे यार तुम तुम तो कुछ खाए ही नहीं, क्या वो कुछ नहीं खाया? क्या आप लोगों ने ऐसा वाक्य उपयोग किया है कभी? अरे यार तुम लोग कुछ खाए ही नहीं, तो खाए कैसे नहीं, खाए हैं, लेकिन जो स्वाद आप चख रहे हो या वो विशेष वस्तु में चख रहे हो वैसा स्वाद वो व्यक्ति नहीं चख रहा, ये अर्थ होता है। तो उस अर्थ में कहेंगे कि उसे कुछ नहीं खाने को मिला। तो यद्यपि वहाँ हॉस्पिटल नहीं है ब्रह्मलोक में, किसी को जुकाम खांसी नहीं होती है और बुढ़ापा भी नहीं होता है, प्रश्न आ रहा है बुढ़ापा होता है नहीं, बुढ़ापा भी नहीं होता है, और जब उनकी परम आयु समाप्त होती है तो वही वहीं से वो भगवान के धाम चले जाते हैं। लेकिन वहाँ भी आध्यात्मिक जगत की तुलना में सुख नहीं है। हम लोगों को जब तक असीमित सुख नहीं मिलेगा हम दुखी ही रहेंगे। ये क्लियर हो रहा है? तो असीमित सुख ब्रह्मलोक में भी नहीं है। थोड़ा सा समझ लेना चाहिए मैं क्यों बात कर रहा हूँ, क्योंकि दुखालयम अशाश्वतम की व्याख्या कर रहा हूँ। अशाश्वत है, इसकी व्याख्या भगवान अभी अगले श्लोक में करेंगे सत्रहवें में, कि कैसे इसकी टाइम लिमिट है, सीमित समय के लिए ब्रह्मलोक है। और दुखालयम की व्याख्या कैसे हो जाएगी, भाई वहां भी भगवान की वैसे सुख नहीं मिलता जैसा कि वैकुंठ में मिलता है। यद्यपि इस प्रकार का बुढ़ापा और जन्म का दुख नहीं होता है। अब ब्रह्मा जी प्रत्यक्ष रूप से माँ के गर्भ से नहीं प्रकट हुए, तो उस अर्थ में आपको दुख नहीं ग्रहण करना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग भागवतम के प्रथम स्कंद में शुरुआत में सुन लिए हैं कि उन लोग को केवल तब दुख तब होता है जब वो हम लोग को देखते हैं कि छोटा सा कीड़े जैसा जीवन और उसमें भी इतनी चिंताएं हैं, बेटी की शादी करनी है, ये करना है, पढ़ाई करनी है, नौकरी करनी है, और करते करते ये दुख खत्म हो गया, अच्छा अब अगला दुख लेके आना है, फिर अगला दुख ले आना, ऐसे करके पूरा जीवन व्यर्थ कर देते। इसको देख करके शोक होता है उनको, अन्यथा कोई शोक नहीं होता। अगर आपको याद हो तो प्रथम स्कंद में बात बोली गई थी। तो वो ना नौकरी का टेंशन है, ना वहाँ पे और कोई टेंशन है, लेकिन हाँ वो कभी कभी देख के शोक करते हैं। तो कुछ लिंक समझ में आ रहा है यह समझाने के लिए कि ब्रह्मलोक भी शाश्वत नहीं है। ब्रह्मा जी की परम आयु का वर्णन कर रहे हैं इस श्लोक में 8.17 में। मेरे पीछे बोलिए, सहस्त्र युग पर्यंतम अर्हयद ब्रह्मणो विदुः।
सहस्रयुगपर्यन्तम् अर्हयद् ब्रह्मणो विदुः।
रात्रिम युग सहस्रांतम तेहो रात्र विदो जनाः।
रात्रिं युगसहस्रान्तां ते होरात्रविदो जनाः।
सहस्त्र युग पर्यंतम अर्हयद ब्रह्मणो विदुः।
सहस्रयुगपर्यन्तम् अर्हयत् ब्रह्मणो विदुः।
रात्रिम युग सहस्रांतम तेहो रात्र विदो जनाः।
रात्रिं युगसहस्रान्तां ते होरात्रविदो जनाः।
तो यह श्लोक आपको समझ लेना अच्छे से, अब गलती नहीं होनी चाहिए सब लोगों को। मानवीय गणना के अनुसार एक हजार युग मिलकर, पढ़िए आप।
मानवीय गणना के अनुसार एक हज़ार युग मिलकर ब्रह्मा का दिन बनता है और इतनी ही बड़ी ब्रह्मा की रात्रि भी होती है।
तो ब्रह्मा के बारह घंटे कितने होते हैं?
एक हज़ार युग,
और यहाँ युग का मतलब हो गया चतुर्युग। और चतुर्युग कितने साल के होते हैं हमारी गणना के अनुसार?
फोर्टी थ्री लाख,
वेरी गुड, 43 लाख साल के होते हैं। और 43 लाख गुणा 1000 कितना होता है ब्रह्मा जी का? लिखा है ना सामने, 1000।
एक हज़ार युग।
ब्रह्मा जी का 12 घंटा होता है, ब्रह्मा जी का दिन, और इसी प्रकार से ब्रह्मा जी की रात होती है। तो इससे आगे आचार्यगण बताते थे इस प्रकार से ब्रह्मा जी जीते हैं 100 साल के लिए। सहस्त्र युग पर्यंतम 1000 चतुर्युग व्यापी। यहाँ युग का अर्थ एक युग नहीं है, यहाँ युग का मतलब होगा सतयुग, त्रेता, द्वापर और कली, इसको मिला करके 43 लाख साल होता है। ब्रह्मणा, ब्रह्मा का यत अह, यत मतलब जो और अह मतलब होता है दिन। आपने शब्द सुना अहर्निश?
सुना है शब्द? अहर्निश का मतलब होता है, हाँ बार बार से मतलब हुआ, अहर्निश का मतलब अह मतलब दिन और निश मतलब रात। अहर्निश में तो आपने सुना है शब्द अहर्निश, तो अह का मतलब होता है दिन। तो कह रहे हैं यत जो दिन है, युग सहस्त्रांतम एवं एक हजार चतुर्युग व्यापी रात्रिम, रात्रि है उनको। समझ में आ गया ना? विदु जो जानते हैं ते जना, वे लोग अहोरात्र विदः, दिन और रात के तत्व को जानने वाले हैं। ये क्या कह रहे हैं? बड़ा रुचिकर बात है। हम लोगों कहें, पूछा जाए कि आप दिन को जानते हैं? हाँ ये दिन है। रात्रि जानते हैं? हाँ थोड़ी देर में रात हो जाएगी। लेकिन हम दिन और रात्रि को जानने वाले नहीं हैं। हम दिन और रात को पृथ्वी के परिप्रेक्ष्य में जानते हैं। हम दिन और रात को पृथ्वी के रेफरेंस फ्रेम में रिलेटिवली जानते हैं, लेकिन वास्तविक दिन को और रात को जानने वाले वह योगी हैं या वह शास्त्रज्ञ हैं जो समझते हैं कि दिन का मतलब ब्रह्मा जी का दिन। यहाँ कितनी दिन रात बीत जाएगी, लेकिन ब्रह्मा जी का दिन चल रहा है। गॉट it? जैसे अब हम लोग के दिन में बहुत सारे कीड़े आकर के मर जाएंगे, फैमिली करेंगे, बिजनेस अपना <laughs> फैलाएंगे और वो है मर के चले जाते हैं। मानते हैं इस बात को? बहुत सारे कीड़े दो चार मिनट ही जीते हैं, ये तो पता होगा, दिखता ही है, दृष्ट है। तो उनकी सारी जो <laughs> सारा जीवन है वो उसी दो चार मिनट में सिमट जाता है। काफ़ी इंटरेस्टिंग है। और अभी और प्रभुपाद जी के तात्पर्य से और क्लियर होगा तो हमारा दिन ही चल रहा है, उनका वो मॉर्निंग ब्रेक सब कुछ सब निपट गया, उसमें कितने सब कुछ निपट गया, मर भी गए वो, शादी भी हो गई, ब्याह हो गया, बच्चे हो गए, सब हो गया। आप समझ रहे होंगे मैं विनोद भी कर रहा हूँ, कटाक्ष भी कर रहा हूँ। हम लोग बड़े चिंतित में रहते हैं, ये हो गया, ये करना है, वो करना है। उतने में हमारे जैसे कितने, हमने कितने इस प्रकार के जीवन जी लिए हैं, कोई उसकी भी कोई गणना नहीं है। कुछ मेरी भाषा समझ में आ रही है? तो जो वास्तविक रूप से जानते हैं अर्थात शास्त्र के अनुसार जानते हैं, वो जानते हैं कि दिन का अर्थ है बारह घंटे ब्रह्मा जी के, जिसमें कि एक हजार चतुर्युग होते हैं। हमको ये सारे श्लोक बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि ये हमको शाश्वत रेफरेंस फ्रेम में देखने में समर्थ करते हैं। शाश्वत जीवन में ब्रह्मा जी की परम आयु भी ऐसी है जिसको हम धारणा भी नहीं कर सकते। तो अब उसमें हमारा ये स्पॉट जीवन, स्पॉट समझते हैं, फॉर फ्यू सेकेंड्स का ये जीवन जो है वो क्या महत्व रखता है भौतिकता की दृष्टि से। लेकिन आप उनको बोलेंगे थोड़ा सा आवाज़ कम करें या दरवाज़ा बंद कर लें तो अच्छा रहेगा, एक आवाज़ हो तो अच्छा है, बर्तन की आवाज़ हो या मेरी आवाज़ हो, उसकी आवाज़ ठीक।
देखिए फ्लो पूरा पूरा टूट जाता है। क्या बात कर रहा था मैं? नहीं, रेफरेंस की बात, हाँ, शा-, शाश्वत जीवन की बात कर रहा हूँ। शाश्वत जीवन में ये क्या महत्व है, हाँ हमको बताना, बहुत बढ़िया बात बताना भूल गए। तो हाँ, भा-, भागवत में लिखा है कि भगवान के, बहुत ध्यान से सुनिए, भगवान के धाम की प्राप्ति ब्रह्मलोक के निवासी ब्रह्मा जी की परम आयु के बाद प्राप्त करते हैं। और अभी आप सुन चुके हैं, अगर वो भक्त हैं तो, नहीं तो फिर आएंगे। लेकिन मनुष्य जीवन में और इधर भारत में एक ही जीवन में भगवान को समर्पित करके वैकुंठ की प्राप्ति कर लेगा। अब अपने भाग्य को आप समझ रहे हैं। और अब भी कोई, और उसमें प्रभुपाद जी ने कहा कि Hare Krishna मंत्र जपो, सोलह माला जप करो, चार नियम का पालन करो, इसी जन्म में चले जाओगे। अब भी ना कोई करे तो उससे अभागा व्यक्ति कौन होगा? कुछ आप मेरी बात समझ रहे हैं? जो हमारे ब्रह्मा जी को कितने लाखों करोड़ों सालों के बाद प्राप्त होगा, वह हम लोग को चालीस पचास साल के बाद प्राप्त हो सकता है। अब भी आप कहेंगे कि ये देर हो रही है, अब भी आप कहेंगे कि हमारे पास समय नहीं है, हमारा परिवार है, ये है। अरे तो सर, सब परिवार है तो पूरा परिवार लेके जाइए वैकुंठ। परिवार के संग रह क्यों जा रहे हैं? परिवार के संग रहिए ना वैकुंठ में। कुछ बात समझ में आ रही है? पूरा परिवार ही लेके जाइए ना। जब, जब जो होटल में जाते हैं तो पूरा परिवार लेके जाते हैं, तो जब वैकुंठ जा रहे हैं तो अकेले क्यों जा रहे हैं? बल्कि महाराज बड़ा अच्छा करते हैं, वैदिक सभ्यता में अकेले अकेले नमाज नहीं पढ़ी जाती। <laughs> समझ में आया? ध्येय सत्यम परम धीमहि ध्यायी म, हम सब ध्यान कर रहे हैं, जैसे जैसे हम लोग सब लोग साथ में पढ़ रहे हैं भगवान के बारे में। मैं कुछ समझा पा रहा हूं इस बात को? तो ये ब्रह्मा जी की आयु के बारे में वर्णन हो रहा है। यहाँ तो दिन के बारे में वर्णन हो रहा है। इस प्रकार से ब्रह्मा जी जीते हैं सौ साल। सहस्त्र युग पर्यंतम अहर यद ब्रह्मणा विदु, जो विदु हैं अर्थात जानने वाले हैं, वह ब्रह्मणा अर्थात ब्रह्मा जी के सह अह के का यद अह जो दिन है उसको सहस्त्र युग पर्यंतम एक हजार युग पर्यंत का मानते हैं। यात्री रात्रि युग सहस्त्रांतम, रात्रि को ब्रह्मा जी की रात्रि को युग हजारों युग के अंत को मानते हैं। मतलब एक हजार युग का जब अंत हो जाता है तो उसको ब्रह्मा जी की रात्रि मानते हैं। इसको समझ रहे हैं? एक हजार युग का समय, चतुर्युग का समय बीत जाएगा तो ब्रह्मा जी का दिन, उसका प्रलय होगी, आंशिक प्रलय, ब्रह्मांड नहीं नष्ट होता है, तो वह कब तक रहेगी? एक हजार चतुर्युग तक रहेगी। ते अहोरात्र विदोजना, इन उनको अह मतलब दिन और रात मतलब रात्रि को जानने वाले लोग जानते हैं। सिद्धरी, यदि कहो कि तपस्वी, दानशील, आसक्ति रहित और तितिक्षु मनुष्य तीनों लोकों से ऊपर शोक रहित स्थान को प्राप्त पाते हैं इत्यादि पुराण वचनों के अनुसार तीनों लोकों की अपेक्षा महर लोक आदि की श्रेष्ठता सिद्ध होती है।
यदि सभी समान रूप से विनाशशील हैं तो यह विशेषता कैसे रहेगी? यह आशंका करते करके बहुत और अल्प समय तक स्थायी रहने के निमित्त से यह अविशेषता है। इस अभिप्राय से अपने परिमाण से सौ वर्ष की आयु वाले ब्रह्मा के प्रत्येक दिन में त्रिलोकी की उत्पत्ति और प्रत्येक रात्रि में प्रलय होता है, यह दिखाने की इच्छा से ब्रह्मा के दिन और रात का प्रमाण बताते हैं। थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए। आपने कहा, मतलब भगवान ने कहा, आ ब्रह्मा भुवना लोका पुनरावर्तिनो अर्जुना मामपेत तो कौन्तेय पुनर्जन्म न विद्यते। तो वहां सिखाया गया कि भाई क्योंकि ब्रह्मलोक पर्यंत जितने भी ग्रह हैं वह सभी विनाशशील हैं, तो इस कारण से बारंबार पुनरावर्तन होता रहता है। जब ग्रह ही नष्ट हो गया तो रहेगा कैसे आदमी, सो नीचे आना पड़ेगा। तो अब यहाँ पे कोई ऑब्जेक्शन करे कि नहीं, हमने सुना है कि तपस्वी आदि जो लोग होते हैं वह जो ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं वह सब उन तीनों लोकों से भूर भुव स्वः उससे ऊपर महरलोक आदि की प्राप्ति करते हैं। तो अगर महरलोक भी विनाशशील है तो वह अब इनसे श्रेष्ठ कैसे हुआ? इस श्लोक से जो श्लोक कोट किया गया उसका अनुवाद यहाँ पर रखा गया है, उससे तो यह सूचित होता है कि तीनों लोकों से श्रेष्ठ महरलोक आदि हैं। तभी तो कह रहे हैं कि तपस्वी, दानशील, आसक्ति रहित और तितिक्षु लोग उस तीनों लोकों से ऊपर की स्थिति को प्राप्त करते हैं। जब बोल रहे ऊपर की स्थिति तो उसका मतलब है कि वो कुछ अलग होना चाहिए। जब सभी विनाशशील हैं तो उनको मिला क्या? उनको उनको टॉलरेंस की, उनकी आसक्ति रहित होने से फायदा क्या हुआ? स्वर्ग भी नाश हो रहा है, इसका भी नाश हो रहा है, तो अंतर क्या पड़ा अगर समान रूप से विनाशशील है? तो कहते हैं कि विशेषता वहां की क्या है? विशेषता केवल अल्प समय और बहु समय की है। स्वर्ग जल्दी नष्ट हो जाता है और महरलोक आदि यह सब बहुत देर में नष्ट होते हैं। ध्यान दीजिएगा कि ब्रह्मा जी की रात्रि के समय महरलोक नष्ट नहीं होता है। महरलोक, जनलोक, तपलोक और ब्रह्मलोक, ये चार लोक ऊपर के हैं चौदह में से। तो महरलोक नष्ट नहीं होता है, लेकिन महरलोक तप जाता है, तो वहां के निवासी तपलोक में चले जाते हैं, ऊपर के लोक में। कुछ समझ पा रहे हैं बात को? और बाकी लेकिन नष्ट महरलोक भी नहीं होता है। संकर्षण भगवान के मुख से अग्नि निकलती है तो नीचे के सारे लोग जल जाते हैं, लेकिन महर मानिए कि महरलोक के नीचे के सारे लोग जल जाते हैं, लेकिन महरलोक तप जाता है। तपना समझ रहे हैं, नीचे से हीट आ रही तो वो तवे की तरह तपने लगता है, तो वो वहां के निवासी यानों पर चढ़ करके ऊपर के लोक में चले जाते हैं। तो ये बात बोली जा रही कि महरलोक, जनलोक, तपलोक और ब्रह्मलोक ब्रह्मा जी की पूरी आयु तक विद्यमान रहते हैं। ये क्लियर समझ में आ गया? तो इस दृष्टि से ये लंबे समय तक रहते हैं।
तो त्रिलोकी मतलब भूर भुव स्व, इसकी उत्पत्ति होती है हर ब्रह्मा जी के दिन में और इसका नाश होता है हर ब्रह्मा जी की रात्रि में। ये हिसाब किताब है। ब्रह्मांड का नाश नहीं होता है ब्रह्मा जी के दिन में। ब्रह्मा जी के दिन में केवल त्रिलोकी का नाश होता है। भूर भुव स्व, तीनों लोकों का, ये पृथ्वी, इसके नीचे के लोग और ऊपर के लोग। ये क्लियर हो गया? ठीक है। तो यहाँ पे ब्रह्मा और रात के दिन और रात का प्रमाण बताते हैं कि जो विद्वान जन है वो बताते हैं कि ब्रह्मा जी की रात कितने समय की होती है, कितने समय की होती है ब्रह्मा जी की रात, बताइए जरा फिर से।
एक हज़ार चतुर्युग।
एक हजार चतुर्युग। और रात उनका दिन कितने समय का होता है?
बारह घंटे।
कभी कभी विनोद में कहा जाता है जब ब्रह्मा जी बारह घंटे सो सकते हैं तो हम लोग केवल छह घंटे क्यों सोएं? <laughs> लेकिन ध्यान देना चाहिए कि ब्रह्मा जी सोते नहीं हैं। ब्रह्मा जी गर्भोदकशायी विष्णु से शिक्षा लेते रहते हैं जब वो रेस्ट करते हैं। ये अब हम पढ़े हैं प्रभुपाद जी के तात्पर्य में ही कहीं, लेकिन इस समय याद नहीं। सोते नहीं इस तरह से। तो तैयार है ब्रह्मा बनने के लिए, सोने को ना मिले, ब्रह्मा जी की परम आयु तक सोने को नहीं मिले। गीता भूषण टीका, यह श्लोक वर्णन करता है कि स्वर्ग आदि सभी ग्रह और ब्रह्मलोक भी समय सीमा के कारण नष्ट हो जाते हैं। स्पष्ट है? जो योगी यह जानते हैं कि ब्रह्मा जी का दिन चतुर्युग के एक हजार चक्रों के बाद समाप्त हो जाता है और इतनी ही लंबी ब्रह्मा जी की रात्रि होती है, तो ऐसे व्यक्ति दिन और रात्रि को जानने वाले हैं। चतुर्युग सहस्त्रम तु ब्रह्मणो दिनम उच्यते। ब्रह्मा जी का एक दिन चारों युगों का एक हजार बार का चक्र है। थोड़ा भक्तों को, कुछ नए भी भक्त हैं, उन्हें नहीं समझ में आ रहा होगा। देखिए ये कलयुग है बत्तीस लाख कुछ साल का, चार लाख बत्तीस हजार, क्षमा जी बत्तीस लाख गलत बोल गया, चार लाख बत्तीस हजार। मैं सोच रहा था कौन सा फिगर मिस हो गया, गलत हो गया। चार लाख बत्तीस हजार साल का होता है। इसका जोड़ते जाइएगा, गलत तो नहीं हो रहा। डबल हो गया द्वापर में सोलह लाख ना, आ, क्या बोल, आठ लाख, और उसका डबल हो गया, डबल तो नहीं है, डबल का हिसाब किताब नहीं है, ऐसे कुछ है, तो जोड़ लीजिएगा टोटल मिला करके 43 लाख साल आना चाहिए। वो सेटिंग कर लीजिएगा कैसे भी करके। कलयुग का याद है क्योंकि रह रहे हैं चार लाख बत्तीस हजार साल यहाँ के हैं, उसमें से पाँच हजार निकले हैं। कोई कहेगा कि अब बस 2030 में दुनिया समाप्त हो जाएगी तो नहीं होने वाली, उसके बाद भी रहेगा, वो मर के चला जाएगा, लेकिन उसके बाद भी दुनिया चलेगी। कैसे चलेगी वो हम लोग देखना नहीं चाहेंगे, लेकिन चलेगी। तो चार लाख बत्तीस हजार साल का कलयुग है, उसके बाद आठ चार बारह और सोलह, सिक्सटीन नहीं टेन एक्स नहीं, सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन प्लस बारह, जो भी होता हो, हम तो हम, हम कलयुग के जीवन भाई हम सब कुछ कैसे याद रखेंगे, लेकिन चार टोटल आना चाहिए फोर्टी थ्री लाख साल।
अलग ही रही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब आप समझ गए, टोटल समझ रहे हैं, 43 लाख साल के हो गए सतयुग, त्रेता, द्वापर, कली मिलाकर, और गुणा 1000 कर दीजिए, तो ये हो गया ब्रह्मा जी का दिन। दिन और रात्रि के यह ज्ञाता इस जगत के रात्रि और दिन के जानने वालों से अलग हैं, जिसे हम लोग यहाँ पे जान रहे हैं उनसे अलग हैं, जो सूर्य और चंद्रमा के अनुसार इसकी गणना करते हैं। ये दिन रात नहीं जो आप यहाँ देख रहे हैं, अभी तो शास्त्र के अनुसार समझना होगा। यहाँ ज्ञाता अर्थात महरलोक आदि में उच्चतर लोकों में रहने वाले लोग, क्योंकि वे ही ब्रह्म ब्रह्मा जी की रात्रि और दिन का अनुभव कर पाते हैं। ये समझ में आया? This is very nice. सबसे ऊपर का प्लानिट है ब्रह्मलोक, फिर ज, तप, कंफ्यूजन हो रहा है, जनलोक, फिर तपलोक, फिर महरलोक। तो महरलोक नष्ट नहीं होता है, तो वहां के लोग भी नष्ट नहीं होते। तो महरलोक के लोग देखते हैं कि ब्रह्मा जी की रात्रि आ गई, और वो देखते हैं कि अब कैसे त्रिलोकी नष्ट हो गया। वो देखते हैं कि यान आ गए, अब हम चलते हैं ऊपर के लोक में। फिर देखते हैं कि दिन हो गया। कैच किया? बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है। हम शास्त्र को सुन रहे हैं और शास्त्र के द्वारा स्वीकार कर रहे हैं कि ब्रह्मा जी का दिन और रात होता है, और कोई तरीका हमारे पास नहीं है। तो एक तो यह है कि भाई शास्त्र को जानने वाले, और दूसरा क्या है, जो अनुभव कर रहे हैं इसको। कौन लोग अनुभव कर रहे हैं? जो इसके बियॉन्ड जीते हैं। मैं समझा पा रहा हूं, those who live beyond this time frame they will know. जैसे कोई कीड़ा आज पौने ग्यारह बजे पैदा हुआ और साढ़े ग्यारह बजे मर गया, तो वह आज की रात्रि नहीं देख पाएगा। स्वीकार करते हैं इस बात को? लेकिन हम लोग समझ रहे हैं इस दिन और रात को, क्योंकि हम इसके अधिक जीते हैं। तो यहाँ विदु का अर्थ है महरलोक के निवासी जो ब्रह्मा जी की आयु पर्यंत जीते हैं। तो बार बार देखते हैं कि दिन हो रहा है, रात हो रहा है, दिन हो रहा है, रात हो रहा है। अब अद्भुत बात यह है कि हम यहाँ पंद्रह मिनट जीने वाले कीड़े को क्या वैल्यू करेंगे? कुछ नहीं। लेकिन आपने सुना है, वेधा करोति उद्यमम, जो व्यक्ति भगवान का नाम बोलने की इच्छा रखता है उसके लिए ब्रह्मा जी मधुपर्क बनाने लगते हैं। कुछ एस्टॉनिशिंग लगा आपको? ऐसे हमारे जैसे कितने ही कीड़े आकर के मर जाते हैं, मानते हैं? ब्रह्मा जी के एक, ब्रह्मा जी छोड़ दीजिए, कलयुग में कितने कीड़े आके मर गए। उन कुछ कीड़ों को नोबेल पुरस्कार मिला, कुछ कीड़ों के द्वारा, और कुछ लोगों को पद्म पद्मश्री मिला, किसी को ये मिला, किसी को वो मिला, ऐसे तमगे लगा के चले गए। लोग सोचेंगे कैसी गंदी बातें कर रहे हैं, लेकिन बात तो यही है। और क्या है, जो भगवान की भक्ति नहीं कर रहा है उसकी कोई वैल्यू नहीं है।
तो अब ब्रह्मा जी उस व्यक्ति के लिए मधुपर्क बनाते हैं, ड्रिंक बनाने लगते हैं, जो यहाँ भगवान का नाम बोलने की इच्छा कर रहा है, बोला नहीं है। तो आप प्रश्न करेंगे, भाई कीड़े के लिए जूस, हम्म, काय को? तो ब्रह्मा जी जानते हैं कि इसने नाम बोलने की इच्छा करी है, बहुत जल्दी ये हमारे धाम के द्वारा होते हुए भगवान के पास जाएगा शाश्वत जीवन के लिए, इसलिए बनाना शुरू कर देते हैं। हैं? आपकी बात को सुनाई नहीं पड़ी। तो भौतिक देह लेकर के आध्यात्मिक जगत जाएंगे? ओहो, जूस कैसे पिएंगे? तो ब्रह्मा जी क्या कि जल का जूस बनाएंगे, वो बुद्धि का जूस बना सकते हैं, किसी का भी जूस बनाए। गंदा प्रश्न था, <laughs> अच्छा प्रश्न नहीं था। <laughs> इनको चिंता जूस की हो रही है। अरे जूस की महिमा नहीं बता रहे हैं, नाम की महिमा बता रहे हैं। आपको बंगला में क्लास सुनना पड़ेगा, आप हिंदी को <laughs> गलत इंटरप्रेट कर रहे हैं। समझ में आ रहा है कि नाम की कितनी महिमा है? अर्थ यह है कि मानवों का एक साल देवताओं का एक दिन और रात होता है। ये समझ में आ रहा है? हमारे 365 दिन देवताओं का, ब्रह्मा जी बात नहीं कर रहे हैं, देवताओं का एक दिन और रात होता है, 24 आवर्स। इसी प्रकार उन, उनका देवताओं का दिन रात 15 दिन और महीने की गणना होती है। ये थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए। यहां पे ब्रह्मा जी का एक दिन क्यों बता रहे हैं कि उतना ही हम गिन सकते हैं। <laughs> एक साल बताते तो याद नहीं रहता, जब एक दिन बता रहे हैं तो याद नहीं रह रहा है, तो एक साल बताएंगे तो कैसे याद रहेगा। तो एक दिन बता करके बोल रहे हैं कि ब्रह्मा जी ऐसे 100 साल जीते हैं, उसके बाद ये ग्रह नष्ट हो जाते हैं। अब समझ में आया? आप कहोगे भाई एक ही दिन की बात कर रहे हैं, पूरा जिंदगी की, की बात क्यों नहीं कर रहे हैं? तो जिंदगी तो रिपीट कर देंगे ना आप। आ, कहेंगे आप कितने साल जीते हो? कहते हैं 24 घंटे होते हैं एक दिन के, ऐसे करके 365 दिन होते हैं एक साल के, और ऐसे हम बीस एक साल जी रहे हैं या वट 40 साल जिए, 50 साल जिए, इस तरह से व्याख्या हो रही है। ठीक, थोड़ा सा जल दे सकते हैं? देवताओं के इस प्रकार 12,000 साल मानवों के चतुर्युग के बराबर होते हैं। तो 43 लाख इंसानों का is equals to 12,000 years of demigods. ये क्लियर हो गया? ठीक है। इस प्रकार के 1000 चतुर्युग साल ब्रह्मा, चतुर्युग साल नहीं होना चाहिए, चतुर्युग होना चाहिए बस।
इस प्रकार के एक हजार चतुर्युग मनुष्यों के ब्रह्मा जी का एक दिन होते हैं और इसी प्रकार उनकी रात्रि भी होती है। इस प्रकार के दिनों, रात्रियों, पक्षों अर्थात पंद्रह दिनों, मासों और वर्षों से ब्रह्मा जी के लिए गणना होती है, वो कर ले सकते हैं। उसके लिए कैलकुलेटर लेके बैठना पड़ेगा कितने इसमें जीरो आते हैं। इस प्रकार सौ साल ब्रह्मा जी की आयु होती है। इसके बाद लोकों के विनाश के बाद यह चक्र पुनः आवृत्त होता है। तो बार बार मैं इस जब श्लोकों को देखता हूं, मैं उसी बात को रिपीट करता हूं कि हम भगवान की भक्ति के अलावा जो कुछ भी कर रहे हैं वो व्यर्थ है। इसलिए उस व्यर्थ को उतना ही करे जो अर्थ का पोषण करे। भाषा समझ में आ गई? नहीं तो समय व्यर्थ में ही व्यर्थ करेगा। प्रभुपाद कहते हैं यूजलेस वेस्ट ऑफ टाइम। कभी वेस्ट ऑफ टाइम यूजफुल भी होता है क्या? लेकिन एम्फसाइज करने के लिए प्रभुपाद कहते हैं यूजलेस वेस्ट ऑफ टाइम। समझ रहे हैं ना बात? हमारे सामने भक्त बैठे हैं तो प्रभु जी, माता जी, दो बच्चे, तो आप लोग एक रूम में रह रहे हैं। अधिक पैसे होते तो लगता है कि ये रूम छोटे पड़ रहे हैं। समझ में आ गया? आदमी वही होते है, गलत तो नहीं कह रहे ना? और अधिक पैसा आता तो कहते नहीं चार तो हैं और चार कमरे और होने चाहिए। ये हमने देखा है आंखों से, अपनी आंखों से देखा है। एक भक्त ने दिल्ली में हम घर गए थे तो एक दो तीन चार माले बना रखे, ऊपर वाला खाली था, माला ऊपर वाला खाली था <laughs> इसीलिए बगल में भी एक दो तीन चार बना रखा, वो खाली ही है, कोई रह भी नहीं सकता, बस के लॉक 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 एंड की लगा के रखे रहो, बस डरते रहो कोई आ ना जाए, कोई चोरी ना कर ले, बस यही। उस दृष्टि से किराए पे रहना बड़ा अच्छा है। आपको टेंशन नहीं कि मकान टूटेगा, गिरेगा, कोई मिसाइल अच्छा मिसाइल मारेगा तो दूसरे वाले घर में चले जाएंगे रहने के लिए। इसमें कितना व्यक्ति अपना समय बर्बाद कर रहा है और भगवान का भजन करने के लिए समय नहीं निकाल पा रहा। ये बातें मैं बार बार सुनी, एक भक्त बता रहे थे प्रभु जी ये मत सुनाया करिए, बहुत डर लगने लगता है, क्योंकि जितनी भी हम प्रयास कर रहे हैं उनकी व्यर्थता दिख जाती है। क्या आप लोगों को सामर्थ्य हो गया या कभी मेडिटेशन करते हैं इस तरह का कि हमारे जो माता पिता थे या भाई बंधु थे जो मर गए बिना भक्ति किए, उनका जीवन एकदम व्यर्थ हो गया? I hope devotees can understand that. या हमने भी जो भक्ति में आने से पहले समय किया खराब, वो पूर्णतः खराब था। क्रिकेट खेले या फुटबॉल खेले या कुछ भी खेले, where we thought that we are enjoying, we just wasted our time completely.
कुछ नहीं मिला उससे। अच्छा, फुटबॉल क्या मिल गया आपको? बहुत सारी चीज सीखे। क्या सीखे? क्या ये सीखे किसी एक चीज से भी कि मुक्ति कैसे मिलती है? तो कुछ नहीं सीखे। जो भी सीखे वो था आहार, निद्रा, भय और मैथुन। वह तो बंदर भी सीखता है, उसको सिखाने की जरूरत नहीं पड़ती, नित्य सिद्ध ज्ञान है वो। बंदर को खाना नहीं आता है और पोलर बियर को सोना नहीं आता है। बाकी चीजों के बारे में हम नहीं बोल रहे हैं, विचार कीजिएगा। तो ये चक्र बार बार होता रहेगा, ये कलयुग फिर से आएगा, फिर सतयुग आएगा। हम अगर चाहें तो इसका फायदा उठा करके भगवान का नाम लेकर के बिल्कुल आसानी से भगवान के पास जा सकते हैं। ये सीखना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। सारार्थ वर्षिणी पादेषु सर्वभूतानि पुंसः स्थिति पदो विदुः अमृतम क्षेमम भयम त्रिमूर्ध्नो ध्यायि मूर्धसु। ये श्रीमद् भागवत के श्लोक को कोट करते हैं दो छह उन्नीस से। पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान अपनी एक चौथाई शक्ति के द्वारा समस्त भौतिक ऐश्वर्य के परम आकार के रूप में जाने जाते हैं, जिसमें सारे जीव रह रहे हैं। भगवान का धाम जो तीन उच्चतर लोकों से तथा भौतिक आवरण से परे स्थित है, उसमें अमरता, निर्भयता और तथा जरा और व्याधि से चिंता मुक्ति का नित्य निवास है। अरे ये क्या हुआ? Oh no, this is very unfortunate कि दिस इज वेरी चलिए अब हम क्या करते हैं, मैं कुछ रखा तो था लेकिन ये गायब हो गया, जो पढ़ाना चाह रहा था वो गायब हो गया। तो मैं उसका अनुवाद पढ़ के बता देता हूँ कि बहुत सुंदर है। लेट मी जस्ट यहाँ पे दिखाने के लिए इंग्लिश में है उसको मैं बोल देता हूँ। ऐसे अद्भुत हो गया, ऐसे कैसे हो गया? लेट मी जस्ट शो इसमें क्या लिखा है। इसमें लिखा है, ये लिखा है। तो यहाँ पे वो कहते हैं कि भगवान का धाम इस प्रकार से अमृत, क्षेम और अभय का स्थान है, लेकिन कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि ब्रह्मलोक में भी क्षेम का स्थान है। तो क्या ऐसा एक सन्यासी के लिए संभव नहीं है कि वो वहां चला जाए और मृत्यु को प्राप्त न हो? अगर वो वहां रहना चाहता हो तो क्या ऐसा संभव नहीं है कि उनको मृत्यु प्राप्त ना हो? हम ये हम हम दो छः उन्नीस से जो श्लोक यहाँ कोट किया गया, उससे हम यह मानते हैं, हम जानते हैं कि भगवान का धाम तो निश्चित रूप से अभय का स्थान है। लेकिन हमने यह भी सुना है कि ब्रह्मलोक में भी अभयता है, निर्भयता है, और कोई सन्यासी वहां जाके पहुंचता है तो वह जब तक चाहे वहां पर रहे, ऐसा जरूरी है क्या वहां भी विनाश है? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि वो हमेशा वहां पे रह सके? तो अब वहां पे वो कहते हैं नहीं, ब्रह्मा भी जो उस ग्रह के स्वामी हैं उनको भी मरना पड़ेगा, तो अन्यों का तो कहना ही क्या। इसलिए ब्रह्मा जी की आयु के बारे में बता रहे हैं यहाँ पे। ब्रह्मा जी की आयु के बारे में बता करके उनके बाद जो भी पैदा हुए हैं वो ब्रह्मा जी से कम जीते हैं, तो समझ लेना चाहिए कि उनकी आयु भी ब्रह्मा जी से आगे नहीं जा सकती। समझ में आ गया? फिर वो कहते हैं जो विदु मतलब जो शास्त्र को जानते हैं और वो जानते हैं कि ब्रह्मा जी का एक दिन एक हजार चतुर्युगों के बराबर होता है और इसी प्रकार से उनकी रात्रि होती है, क्योंकि वह दिन और रात्रि को जानने वाले हैं, तो वो इस प्रकार से जानते हैं कि ब्रह्मा जी इसी प्रकार के दिन होते हैं, पंद्रह दिन होते हैं और महीने होते हैं, और एक साल के बाद ब्रह्मा जी मर जाते हैं। उसके बाद अगर वह ब्रह्मा वैष्णव है तो मुक्ति प्राप्त करता है और नहीं तो दोबारा जन्म लेना पड़ता है। अब हम थोड़ा सा समझा देते हैं क्योंकि बहुत सामने नहीं श्लोक तो समझ में नहीं आएगा। देखिए चक्रवर्ती पाद क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं कि देखो भाई, ब्रह्मलोक में ब्रह्मा जी की आयु का वर्णन किया जा रहा है, यह समझाने के लिए कि ऐसा नहीं है कि कोई सन्यासी वहां पहुंच गया तो अब वो हमेशा वहां पे रहेगा। अगर वो वहां पे रहना चाहे तो भी वह वहां हमेशा नहीं रह सकता। और इसके लिए ब्रह्मा जी की दिन और रात्रि के बारे में बता रहे हैं। तो कह रहे हैं कि जो लोग जानते हैं वह जानते हैं कि ब्रह्मा जी का दिन यहाँ पे एक हजार चतुर्युग के बराबर है। तो केवल इतना ही नहीं जानते हैं, वो यह भी जानते हैं कि ब्रह्मा जी के पंद्रह दिन होते हैं, वो यह भी जानते हैं कि ब्रह्मा जी का एक महीना होता है और इस प्रकार से उनका एक साल होता है और इस प्रकार से वह सौ साल तक जीते हैं, वो यह भी जानते हैं। अब समझ में आ गया? और वो ये भी जानते हैं कि ब्रह्मा जी भी आ, शरीर छोड़ते हैं, और इसी बात को हिरण्यकश्यपु नहीं जानता था। हिरण्यकश्यपु ने बहुत साल तक ब्रह्मा जी की तपस्या करी और जब ब्रह्मा जी प्रकट हुए तो उसने कहा मैं अमर होना चाहता हूं। तो ब्रह्मा जी ने क्या कहा, बेटा मैं स्वयं ही अमर नहीं हूं तो तुमको कैसे मैं अमर करूं। और आप भागवत में क्या सुन चुके हैं, अमृतत्व ईशानः, भगवान अमृतत्व के ईश अर्थात नियामक हैं। क्या अर्थ है? अपने भक्तों को अमृतत्व, अमरता प्रदान करते हैं। कभी सुने हैं किसी देवता की उपासना से अमरता प्राप्त हो जाए? जब है ही नहीं तो देंगे कहां से? ऋते कैवल्यम अद्यनः। मुचुकुंद महाराज ने खूब सेवा करी देवताओं की और देवता प्रसन्न हुए तो कहते हैं बेटा कैवल्य मोक्ष को छोड़ करके तुम कुछ भी मांग लो हमसे, तो मोक्ष नहीं दे सकते। और भगवान इतने समर्थ हैं कि प्रणाम करने वाले को मोक्ष दे देते हैं, नाम बोलने वाले को मोक्ष दे देते हैं। Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे रामा राम राम हरे हरे। तो बड़ा खुश होना चाहिए व्यक्ति को कि हमें नाम बोलने को मिल रहा है। मैं आज समझा रहा था कि जब मैं आईआईटी की तैयारी कर रहा था और अंततः मेरे आईआईटी में सिलेक्शन हो गया, सिलेक्शन हुआ अर्थात मुझे रैंक दिख गई, तो वहीं उछलना शुरू किया। अभी आईआईटी पहुंचा नहीं, केवल इतनी सूचना मिल गई कि भैया पास हो गए, अब हम योग्य हो गए आईआईटी में जाने के लिए। दुख पा नहीं, ऐसा सोच रहे थे सुख मिलेगा, लेकिन जो भी है, तो वहां सिलेक्शन की न्यूज़ मिलकर ही खुश हो गए। गए तो तीन चार महीने के बाद जब वो क्या कहते हैं उसको, काउंसलिंग वाउंसलिंग हो जाती है, जो भी एडमिशन होता है, कौन से आईआईटी में जाएंगे ये भी पता नहीं था, लेकिन लग गया कि हाँ इससे हम पहुंच जाएंगे, जहां हम चाह रहे थे वहां पहुंचे, पहुंच भी गए, कानपुर में पहुंच गए। समझ रहे ना मैं क्या कह रहा हूं? तो अब आपको Hare Krishna मंत्र मिल गया है, जो भगवान का नाम बोलता है, भगवान की ऐसी मति होती है कि ये व्यक्ति मेरा है, इसकी रक्षा मुझे करनी है, तो रक्षा करने के लिए यहीं जगत में छोड़ देंगे। इतने बेवकूफ़ हैं हम लोग कि इतनी बात भी नहीं समझेंगे। शास्त्र में भगवान स्वयं ही कह रहे हैं कि दुखालय अशाश्वतम, अपने बच्चे को, अपने बच्चे को चाहते कि वो सुरक्षित हो तो उसको दुखालय और अशाश्वत जगत में छोड़ देंगे। इतने बुद्धू हैं कि आप ये बात नहीं समझ पा रहे हैं। मैं डांट नहीं रहा हूं, बस खाली आग्रह कर रहा हूं, समझ में नहीं आ रहा है। अपने बच्चे को ऐसे स्थान में रखेंगे ना जहां परमानेंट हो, सुख का घर हो, है कि नहीं? यही भावना रहती है। जिसको अपना मानते हैं, जिसकी सुरक्षा करना चाहते हैं, उसको सुरक्षित स्थान में रखते हैं ना, अच्छे स्थान में रखते हैं ना। तो जिसने नाम बोलना शुरू किया उसका नाम भगवान लिख लेते हैं डायरी में। ये प्रभुपाद जी बोल रहे हैं इस बात को, बिल्कुल स्पष्ट बोल रहे हैं कि जिसने भी नाम बोला है उसके, उसको लिख लेते हैं। भगवान का स्पष्ट शब्द है, जिसने मेरा नाम कभी भी कहीं भी कैसे भी बोला है उसका नाम मैं कभी नहीं भूलता। इसको लाना है वापस, ये थोड़ा नालायक है, इसको ठीक करूंगा, लेकिन लेके वापस आऊंगा। You can not go back now, you have to go back to spiritual world, have to. काय को बोला नाम तुमने, और छोड़ने का प्रयास करेंगे तो चुटिया पकड़ खींचेंगे, तुमको बोले तुम, तुम नाम क्यों बोले, छोड़ेंगे नहीं तुमको। Krishna will not leave, then you also don't leave. छोड़ने का प्रयास करेंगे तो भगवान के पास चार हाथ है, दोनों हाथ पकड़ेंगे, दोनों से चाटा मारेंगे, तो क्यों तू जा क्यों रहा है इधर? They will not allow you to leave. आप कहेंगे पहले क्यों नहीं बताया? तो हम खैर बात समझा रहे थे इस बात को कि ब्रह्मा जी की परम आयु समाप्त हो के का वर्णन कर रहे हैं और कह रहे हैं कि वहां अगर कोई सन्यासी पहुंच गया तब भी व्यक्ति को वहां से जाना पड़ेगा। हाँ, तो उसमें दो केस बन जाएंगे, अगर उसकी इच्छा है कुछ तो फिर दोबारा जन्म लेना पड़ेगा, दोबारा सृष्टि होगी तब जन्म लेगा, और अगर मुख शुद्ध है तो वह भगवान के पास चला जाएगा। इतना टाइम खोटी करने की क्या जरूरत है? बॉम्बे की लैंग्वेज है ना, खोटी करना, टाइम खोटी करना, इतना टाइम बर्बाद करने की क्या जरूरत है? Just chant Hare Krishna, go back to Krishna. अरे दो चार जन्म लग जाएंगे तो भी क्या फर्क पड़ता है, क्या है टाइम, कुछ सेकंड्स, कोई एक दो सेकंड पहुंचा, कोई कोई एक सेकंड में पहुंचा, कोई दो सेकंड में पहुंचा, कोई तीन सेकंड पहुंचा, आ गए, फिनिश।
एक बात जो हमको लग रहा है कि मैं सामान्य सी बात बोल गया, लेकिन सामान्य बात नहीं है। भक्त लोग साधना करते समय कभी कभी उद्विग्न हो जाते हैं, अरे हम इतने दिन से जप कर रहे हैं, हमारा ये अनर्थ नहीं गया, हमारा वो अनर्थ नहीं गया। भगवान को सारे अनर्थ पता हैं और भगवान को पता है कि कितने समय में कौन सा अनर्थ नष्ट करना है और कितने समय में कौन सा अनर्थ हम वाकई नष्ट करवाना चाहते हैं। मेरी भाषा समझ में आई? भगवान मेरे हृदय को पूरी तरह शुद्ध कर दो, लेकिन तुरंत नहीं। <laughs> अभी है पकौड़े की इच्छा, <laughs> let me enjoy those things, लेकिन सुनना चाहिए कम से कम। All these things are temporary. तात्पर्य, भौतिक ब्रह्मांड की अवधि सीमित है। ये काफी इंटरेस्टिंग है। जब एग्जाम होता है, आपको पता है कि यहाँ पे हम लोग पिकनिक मनाने नहीं आए हैं या हमेशा के लिए नहीं रहने वाले। ट्रेन में तो जब हमें पता चलता है कि इस जगह में हम जहाँ पे हैं वहाँ की अवधि सीमित है, we become detached. किराए के मकान में, किराए के मकान में तो पहले ही अग्रीमेंट कर लेते, ग्यारह महीने। <laughs> क्लॉक स्टिकिंग, टिक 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 टिक, नौ सात नौ नौ आठ सात छः पाँच चार। क्या आपने नोटिस किया इस बात को? प्रभुपाद जी की पहली लाइन जनरली बड़ी जबरदस्त होती है। मैं समझा पा रहा हूं मैं क्या कह रहा हूं? होटल कितना ही अच्छा होटल हो, आप जानते हैं यहाँ दो दिन रुकना है, अनासक्त भाव से यहाँ पे रुकते हैं। यह भी कहने में कोई दिक्कत नहीं कि हो सकता है कि जिस होटल में रुके हों उसका जो कंफर्ट लेवल है वो आपके घर से अधिक हो, ऐसा भी देखा जाता है, लेकिन आप उसमें आसक्त नहीं होते। क्यों नहीं होते? यार कुछ दिन के लिए है, कुछ घंटों के लिए है, और फिर कह दीजिए कुछ सेकंड्स के लिए है तब। और यहाँ गड़बड़ कर रहा है ना व्यक्ति, पैसा कमाने में इतना उलझ गया है कि जो शाश्वत संपदा है उसको बिल्कुल भूल जा रहा है। यह कल्पों के चक्र के रूप में प्रकट होती है। यह कल्प ब्रह्मा का एक दिन है जिसमें चतुर्युग, सत्य, त्रेता, द्वापर तथा कली के एक हजार चक्र होते हैं। सतयुग में सदाचार, ज्ञान तथा धर्म का बोलबाला रहता है और अज्ञान तथा पाप का एक तरह से नितांत अभाव रहता है। धर्म के चार टांगे रहती हैं। यह युग, हाँ युग आ गया, सत्रह लाख चौ अट्ठाईस हजार वर्षों तक चलता है। जोड़ लीजिएगा। त्रेता युग में पापों का प्रारंभ होता है और यह युग बारह लाख, हाँ, सोलह लिखा है कि नाइन्टी सिक्स लिखा है, नाइन्टी सिक्स वर्ष थाउजेंड वर्षों तक रहता है। द्वापर युग में सदाचार तथा धर्म का ह्रास होता है और पाप बढ़ते हैं। यह युग आठ लाख चौसठ हजार वर्षों तक चलता है सबसे अंत में कलयुग, जिसे हम विगत पांच हजार वर्षों से भोग रहे हैं, आता है, जिसमें कलह, अज्ञान और धर्म तथा पाप का प्राधान्य रहता है और सदाचार का प्राय लोप हो जाता है। यह युग चार लाख बत्तीस हजार वर्षों तक चलता है। इस युग में पाप यहाँ तक बढ़ जाता है कि इस युग में के अंत में भगवान स्वयं कल्कि अवतार धारण करते हैं, असुरों का संहार करते हैं, भक्तों की रक्षा करते हैं और दूसरे सतयुग का शुभारंभ होता है। हम सतयुग शुभारंभ नहीं कर सकते, भगवान करते हैं। कोई सोचे मैं रुकूंगा और यहाँ उद्धार करूंगा, चेंज करूंगा, नहीं, तुम अपने को चेंज कर लो भैया, उसी में बहुत बड़ी बात है। लोगों को क्या चेंज कर पाओगे। इस तरह यह क्रिया निरंतर चलती रहती है। इसलिए ज़्यादा डिस्कशन से भी कुछ काम होने वाला नहीं कि कलयुग में क्या चल रहा है। भगवान को भी पता है और भगवान की व्यवस्था से ही चलने दिया जा रहा है। अगर कलयुग ना चल रहा होता तो भगवान कहते क्या, अरे यार ये लोग तो कलयुग के लोग, इनसे क्या उम्मीद करें, अब अब ये लोग माला कर लेंगे तो उसी से हम उनको वापस ले आएंगे। अग्री एडवांटेज है ना हमारी, हम लोग कुछ करने के लायक ही नहीं है और किसी चीज़ करने के लायक नहीं है, तो ठीक है नाम बोलते ठीक ले आओ वापस। भगवान मौका ढूंढ रहे हैं हम लोग को वापस लाने का। दूसरी बात, अगर कुछ गलती हो जाए तो आश्चर्य मत कीजिए, कुछ अधर्म हो जाए हमसे तो आश्चर्य मत कीजिए। आश्चर्य यह कीजिए कि झोला माला कैसी हो गई हमसे, हम सुबह कैसे उठ गए कलयुग में रहते हुए, हमने भोग कैसे लगा दिया, भगवान को प्रणाम कैसे, भक्ति कर दिए, ये आश्चर्य है। ये मेरे शब्द नहीं है। प्रभुपाद जी कहते हैं कि कोई व्यक्ति भक्ति छोड़ दे तो आश, तो आश्चर्य मत करो, टीका रहे तो आश्चर्य करो। अरे आज भी गीता में आ गए, ओहो वाह अगेन। चला जाए तो आश्चर्य नहीं करो। ये हमको लग रहा था शुरुआत में कि बड़ी आसान सी बात है, लेकिन अब हमको डाइजेशन होता है धीरे धीरे। कुछ लोग आते हैं कहते हैं गुरु आप हमारे गुरु जी हैं, ये हैं, फलाना ढिमकाना, फिर उस दिन गायब। ऐसा लग रहा है गुरु जी मर गए, गुरु जी तो जिंदा हैं और चेहरा जी कहाँ भाग गए, एब्सोल्यूट चौली गोछे एकदम गायब। क्या कारण है? खुश भी नहीं है। It's very powerful कलयुग। ये चारों युग एक सहस्त्र चक्र कर चक्र कर लेने पर ब्रह्मा के एक दिन के तुल्य होते हैं। इतने ही वर्षों की उनकी रात्रि होती है। ब्रह्मा के ये सौ वर्ष गणना के अनुसार पृथ्वी के ओ, ओ अरे बाप रे, इसीलिए खाली एक दिन की <laughs> डेफिनेशन दी गई थी, इसमें कितने जीरो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस जीरो है, उसके बाद चार है, दस और इकतीस है। तो इस प्रकार से आप जोड़ ले, ये है इन, यह है ब्रह्मा जी की पूर्ण आयु वर्ष के तुल्य है। इन गणना गणनाओं से ब्रह्मा की आयु अत्यंत विचित्र तथा न समाप्त होने वाली लगती है, किंतु नित्यता की दृष्टि से यह बिजली की चमक जैसी अल्प है।
समझ में आए? बादलों की चमक तो छन्न से हो, छन्न मतलब हर टाइम के सेंस में बोल रहा हूँ, बहुत चमक होती है, कुछ क्षणों के लिए होती है। जब ये इतनी लंबी आयु इतनी अल्प है तो इस जीवन का, छोटे जीवन का क्या महत्व है? अब आप सोचिए कितना कम पेमेंट ले रहे हैं प्रभुपाद जी, कि सोलह माला का जप करो, चार नियमों का पालन करो और तुम इसी छोटे से क्षणिक जीवन से शाश्वत जीवन प्राप्त कर लोगे। और यह भी नहीं कर पा रहे हैं लोग, ये भी नहीं कर पा रहे हैं। आप लोग तो कर रहे हैं, बस एक ही कठिनाई होती है कि सुबह नहीं करते इसलिए, और दिन में छोड़ देते हैं और दिन में फिर नहीं होता है। कारणार्णव में असंख्य ब्रह्मा अटलांटिक सागर में पानी के बुलबुलों के समान प्रकट होते हैं और लोप होते रहते हैं। कठिन प्रश्न, अटलांटिक सागर में कितने बुलबुले? जल्दी बताइए तुरंत, पानी जितना पी रहे हो उसमें बताइए। इसमें
गिनती नहीं कर सकते।
गिनती नहीं कर सकते। अच्छा चलिए, अगर गिनती कर सकते तो आप गिनती करते।
नहीं,
समझ में आया क्यों
अनगिनत है। टाइम ही टाइम ही निकल जाएगा, गिनती नहीं पूरी होगी,
ना? प्रश्न ये होगा कि गिनती करके मिलेगा क्या? पानी के बुलबुले आपके ग्लास में होते हैं? होते हैं कभी कभी, तो गिनते हैं आप कभी? क्यों?
कुछ मिलेगा नहीं।
कुछ मिलेगा। गॉट it? पूरा ब्रह्मांड छान लीजिए तो वो बुलबुले की तरह से कोई मतलब नहीं है। और हम इस जगत में सोच रहे हैं कुछ महत्वपूर्ण है। अभी आप कह रहे थे ना कुछ सीखा है, क्या सीखा है? बुलबुल करना सीखा है। <laughs> बुलबुल बुलबुल करना। We have not learn nothing. मैं पहले भी बोल चुका हूं कि माता पिता बच्चों के प्रति चिंतित होते कि बच्चे पढ़ जाएं, है ना, बहुत चिंता होती है, नंबर कमाए नंबर कमाए, लेकिन एक अक्षर नहीं पढ़ाया जा रहा है भगवान की भक्ति के बारे में, जिसको पढ़ने के लिए मनुष्य जीवन मिला है। अगर मैं पूछ लूं, नाम क्या है इसका, दृश, दर्श, दर्श, आपको पता है कि आपकी उम्र कितनी है अभी? ग्यारह। कैसे पता? चलिए वो एक अलग प्रश्न है। चलिए आप ये बता सकते हैं कि बीस साल पहले आप कहाँ थे? क्या भाई, अलग जन्म में था। दिस इज अ वेरी, ये भारत का बच्चा है, वेरी गुड। लेकिन नहीं नहीं सही बात है, ये आप विदेश से पूछ लेते ना, वो सब नहीं बता पाता। क्या बेवकूफ हो, जब ग्यारह साल का हूं तो बीस साल के पूछ क्यों रहे हो? लेकिन ये इनको समझ में आ रहा है। तो अब सोचो उस जमाने, पिछले जन्म के माता पिता, अच्छा पिछले जन्म की पत्नी कैसी थी आपकी? पत्नी तो कुछ भी याद नहीं है ना। और उस समय उसको कितना महत्व दे रहे थे हम लोग, हम सभी लोग। मुझसे पूछो कि अस्सी साल पहले आप कहाँ थे, क्या जाने कहाँ थे। उस समय वहां महत्व दे रहे थे, इस समय यहाँ महत्व दे रहे हैं। और मैं ऐसा मत सोचिए कि मैं आप लोगों को बोल रहा हूं, मैं खुद भी अपने इस पे बोल रहा हूं तो अपने पॉइंट आउट कर रहा हूं गलती की कुछ भी भगवान की भक्ति छोड़कर। देखिए मैं अपनी ज़्यादा दोष देखता हूं, क्योंकि ठाकुर की ऐसी कृपा है कि मैं, मुझे कोई मटेरियल काम करने के लिए ना ब्रह्मचारी आश्रम में बाध्य था ना गृहस्थी में बाध्य हूँ। I am not bound to do anything material.
आपसे ज़्यादा स्ट्रिक्ट मेरे को हो, मुझ पे होंगे भगवान, इन द सेंस कि भगवान ने ऐसी व्यवस्था कर रखी, मैं दिन भर भक्ति करूं, मुझे कुछ भी मटेरियल नहीं करना है। कोई घर में आएगा भौतिक बात करने के लिए, मैं कहेंगे नहीं मैं नहीं करूंगा। सेम जैसे हम ब्रह्मचारी आश्रम में थे, सेम गृहस्थी में अगर मैं कुछ एक सेकंड के लिए भी करता हूं जो कृष्ण कॉन्शियस नहीं है, then it is fully my responsibility. I see it like this. भगवान ऐसे रखे हैं जैसे कहते बच्चे को रखते हैं ना गोद में ऐसे रखते हैं, ओ चू चू चू, एकदम ऐसे प्रेम से रखे हैं। हमें कोई मटेरियल कार्य नहीं करना है। एटलीस्ट मैं अपनी बात कर रहा हूँ, बाकी लोगों को तो हो सकता है नौकरी के लिए कुछ करना पड़ रहा है, कुछ भगवान की कृपा से जो भी भक्त लोग कुछ दे देते हैं उससे हमारा पेट बढ़िया चल रहा है, सब कुछ, कोई दिक्कत नहीं। तो absolutely there is no need, I can not say this कि भगवान हमको ये करने के लिए भक्ति का कार्य छोड़ना पड़ता, किसी न किसी रूप में भक्ति करना। और हाउस वाइफ भी कोई बहाना नहीं कर सकते कि हम भक्ति नहीं कर सकते। सारे कार्य भक्ति में डिवोटेड हो सकते हैं, हम पर्सनली बता सकते हैं कैसे सारे कार्य हो सकते हैं। तो ये तो बिल्कुल कॉमन सी बात है। तो अब अगर भगवान की भक्ति नहीं कर रहे हैं तो किसी चीज़ को अधिक महत्व दे रहे हैं जो भगवान के नाम रूप गुण आदि से महत्व, अधिक महत्वपूर्ण, तो ये हमारी मूर्खता है। परम पूज्य राधानाथ महाराज इसी हॉस्पिस में, मतलब जो हॉल है वहाँ क्लास दे रहे, तो कह रहे थे the problem with us is that we have taken this world too seriously, ज़्यादा बहुत उसको महत्व दे रहे हैं, बस ये बात है। इसीलिए खूब सुनना चाहिए। जब बुलबुले के, जब पूरा ब्रह्मांड ही बुलबुला है, तो बताइए कि हमारा घर, हमारे एस्पिरेशंस की क्या वैल्यू है। हमको ये सब मेडिटेशंस, ये बातें हमको बहुत अच्छी लगती। ठीक है, ब्रह्मा तथा उनके सृष्टि, उनकी सृष्टि भौतिक ब्रह्मांड के अंग हैं, फलस्वरूप निरंतर परिवर्तित होते रहते, दे आर कॉन्स्टेंटली ट्रांसफॉर्मिंग। इस भौतिक ब्रह्मांड में ब्रह्मा भी जन्म, जरा, रोग और मरण की क्रिया से अछूते नहीं हैं। एटलीस्ट जन्म और मरण वह बुढ़े नहीं होते। समय बीतता है, लेकिन ऐसा नहीं कि अब इक्यासी वर्ष की उम्र में ब्रह्मा जी चश्मा लगा के ओह इंद्रलोक नहीं दिख रहा है भाई, <laughs> अब उसके हिसाब से अरे यार वो उसके उस जीव के कर्म के अनुसार नहीं, और भूल गया उस कर्म क्या देना चाहिए था गति। ऐसी ब्रह्मा जी की स्थिति नहीं है। <laughs> वो जनरल वे में प्रभुपाद जी समझा रहे हैं ये बात है कि ब्रह्मा जी को अब हेपेटाइटिस बी हो गया, <laughs> ऐसा ब्रह्मा जी को नहीं होता है। किंतु चूंकि ब्रह्मा इस ब्रह्मांड की व्यवस्था करते हैं, इसलिए वे भगवान की प्रत्यक्ष सेवा में लगे रहते हैं। फलस्वरूप उन्हें तुरंत मुक्ति प्राप्त हो जाती है। वह शुद्ध भक्त है। यहाँ, यहाँ तक कि सिद्ध सन्यासियों को भी ब्रह्मलोक भेजा जाता है, जो इस ब्रह्मांड का सर्वोच्च लोक है। किंतु कालक्रम में ब्रह्मा तथा ब्रह्मलोक के सारे वासी प्रकृति के नियम अनुसार मरणशील होते हैं। तो इसलिए यहाँ इस बात को सुन करके व्यक्ति को वैकुंठ जाने के लिए विवेक को धारण करना चाहिए, तैयारी कर लेनी चाहिए।
एक बहुत प्रैक्टिकल बात बोल रहा हूं, शास्त्र को सुनने के बाद भी अपने जीवन को हम तुरंत चेंज नहीं कर सकते, चलिए स्वीकार्य है, लेकिन तुरंत ही चेंज करने का निर्णय ले लेना शुरू कर देना चाहिए, निर्णय ले लेना चाहिए। मैं समझा पा रहा हूं मैंने क्या कहा? ऐसा तो नहीं कि अब तुरंत ही सब लोग 16 राउंड्स करने लग जाएंगे, लेकिन कम से कम माला, दो माला, चार माला करना चाहिए। भाई देखो, एक मैं विचार कर रहा था, आप प्रभु कितनी देर काम करते हैं ऑफिस में? एट, दस घंटा, और सोते कितने? आठ घंटा मान लीजिए सोते हैं, चलिए नौ मान लीजिए, पता नहीं आठ नौ कितने, आठ, दस और आठ हो गया अठारह, एक घंटा नहाने धोने में लग गया, नौ कितने बचे? हाँ सॉरी उन्नीस, उन्नीस, हाँ कितने बचे? पाँच। तो पाँच घंटा भक्ति होनी चाहिए। अब उसमें कोई कहे कि हम बच्चों का ध्यान रखेंगे नहीं, तो तुम्हारा ध्यान कौन रखेगा? तुम्हारा मतलब उस व्यक्ति का ध्यान कौन रखेगा, है कि नहीं? तो कहेंगे बच्चों के लिए टाइम नहीं होना चाहिए, बच्चों को ना पढ़ाएं। हाँ पढ़ाइए, वेद पढ़ाइए, Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे। बच्चों को बोला बेटा तुमने बहुत एक गाने इकट्ठा कर लिया, चलो आओ बेटा आओ, चलो हम लोग वेद पढ़ते हैं। <laughs> क्योंकि दुर्गा जी कह रही वेद पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप Hare Krishna बोलिए, गोविंद गायत नित्य शाह, वो सारे वेद पढ़ने का लाभ हो जाता है। और बाकी तो जो टाइम बच्चों को दे रहे हैं वो बच्चे का टाइम भी खराब कर रहे हैं और अपना भी टाइम खराब कर रहे हैं। आज से सौ साल पहले टीवी तो नहीं था, तो क्या माता पिता बच्चों को टाइम नहीं देते थे? ये बातें बहुत गंभीर हैं, क्योंकि मेरा एक मित्र था, मैंने बोला तुम जप में आओ, तो कह नहीं आया, मैं वो बच्चे को साइकिल घुमा रहा था। <laughs> उनको इस जन्म मृत्यु की साइकिल से बाहर निकलने में कोई रुचि नहीं है। वो मेरे ही मित्र है, हमारे साथ में IT में पढ़ते थे, डिवोटी हैं, अब वो साइकिल ही घुमा रहे हैं वो। <laughs> कब तक साइकिल घुमाओगे भाई? यही तो प्रश्न है, कब तक ये साइकिल कब रुकेगी? <laughs> समझ में आया? ये साइकिल कब रुकेगी? That is no awareness. इसका मूल बात है श्रवण का भाव। तो ये सब चीज़ें हैं, कोई कुछ पूछ रहा है तो हम देख लेते हैं। क्या वहाँ बुढ़ापा भी नहीं आता? नहीं आता। क्या नीचे के लोकों में पृथ्वी के कंपैरिजन में और भी तेजी से समय बीतता है? मुझे कुछ नहीं कह सकता, मुझे नहीं पता। हाँ
Hare Krishna प्रभु जी। प्रभु जी आपने बोले ब्रह्मा जी अवैष्णव मतलब वैष्णव नहीं भी होता है।
यस, हाँ अच्छा बात बताना भूल गया। देखिए, जो सौ जन्मों तक वर्णाश्रम के नियमों का एकदम ठीक पालन करता है, तो ऐसा कहा जाता है कि उसको ब्रह्मा जी की स्थान दिया जाता है सौ जन्म तक, और बिल्कुल बिना गलती के। तो अब ये स्थिति तो जरूरी नहीं कि वो भगवान का भक्त ही हो, लेकिन भगवान के भक्त भी ब्रह्मा बनते हैं।
अरे तो भगवान का दर्शन किया तो हमारे ब्रह्मा जी भगवान के भक्त हैं ना, वो तो शुद्ध भक्त हैं। तो अब जो भी रहता हो सिस्टम, ठीक है, लिखा है तो ऐसा होता भी होगा, चिंता मत करिए, हमारे ब्रह्मा जी शुद्ध भक्त हैं। और चिंता मत करिए कि उन ब्रह्माओं को क्या होता होगा जो भक्त नहीं है, उनकी चिंता करने की जरूरत नहीं, चिंता हमें अपनी करनी है। डेटा है सामने, उसको स्वीकार कर लीजिए, है ना, शास्त्र की बात स्वीकार कर लीजिए। और हमें अपनी चिंता करनी कि हम कितना भक्ति कर पा रहे हैं, है कि नहीं बताइए, विचार करने वाली बात है ना। वो चिंता हो उन ब्रह्मा को क्या होगा जो भक्ति नहीं कर रहे, उन ब्रह्माओं को क्या होगा, वो दोबारा जन्म लेंगे, लेकिन हमको भी देखना है कि हम भक्ति करें ताकि हमारा दोबारा जन्म नहीं हो। Make sense? आप तो कर ही रहे हैं, मैं खाली बोल रहा हूँ। तो ये बात आप समझ गए श्लोक को क्यों बताया गया, ताकि ब्रह्मा जी की आयु फिक्स सही समझाया जाए और व्यक्ति शाश्वत स्थान में जाने के बारे में सोचे। So we'll stop here. Shrimad Bhagavad Gita की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे। एक बात महाराज जी समझा रहे थे अनुराग के संबंध में, बड़ा ही रुचिकर बात समझ में आई। अनुराग का अर्थ होता है कि जब भी वो वस्तु मिले ऐसा लगे कि वह नवीन है, नई है, नित्य नवीनता का अनुभव हो। और आप देख रहे हैं कि भगवद गीता यद्यपि श्लोकों को हम पहले भी सुने भी होंगे, लेकिन जितनी बार उसको पढ़ते हैं उतना ही फ्रेशनेस, नवीनता का अनुभव होता है। तो कुछ बातें आ रही हैं, कुछ एटलीस्ट कुछ कुछ मात्रा में कुछ आ सकती है, नहीं कहने कुछ ज़्यादा, थोड़ी मात्रा में अनुराग भगवद गीता से है। और आठवें अध्याय के, भगवद गीता के आठवें अध्याय के अट्ठाईसवें श्लोक में प्रभुपाद जी कहते हैं, मैं पढ़ना चाहूँगा, मैंने शेयर भी किया था, मैं पढ़ दे रहा हूँ। इस भगवद गीता के प्रति अनुराग से क्या होता है, जिसे भगवद गीता में तनिक भी श्रद्धा नहीं है। एक minute, maybe I can send it to the devotees. One second. दिख रहा हो शायद आपको, पता नहीं। जिसे भगवद गीता में तनिक भी श्रद्धा नहीं है उसे किसी भक्त से श्रद्धा नहीं है कि श्रद्धा है। एनीवेज, जिसे भगवद गीता, हाँ सही है ना, हाँ, जिसे भगवद गीता में तनिक भी श्रद्धा नहीं, मतलब कुछ भी पता नहीं है, उसे किसी भक्त से भगवद गीता समझनी चाहिए, क्योंकि चौथे अध्याय के प्रारंभ में भी में ही कहा गया है कि केवल भक्तगण ही गीता को समझ सकते हैं, अन्य कोई भी भगवद गीता के अभिप्राय को नहीं समझ सकता। अतः मनुष्य को चाहिए कि वह किसी भक्त से भगवद गीता पढ़े, मनोधर्मियों से नहीं, अर्थात जो मन गणन तरीके से व्याख्या करते हैं। यह श्रद्धा का सूचक है, उसको विश्वास है, सही श्रद्धा।
जब भक्त की खोज की जाती है और अंततः भक्त की संगति प्राप्त हो जाती है, उसी क्षण से भगवत गीता का वास्तविक अध्ययन तथा उसका ज्ञान प्रारंभ हो जाता है। तभी से भगवत गीता समझ में आने लगती है। भक्त की संगति से भक्ति आती है और भक्ति के कारण कृष्ण या ईश्वर तथा कृष्ण के कार्यकलापों, उनके रूप, नाम, लीलाओं आदि से सारे से संबंधित सारे भ्रम दूर हो जाते हैं। एक बहुत बड़ा भ्रम एक व्यक्ति हमको बोल रहा था कि भगवान तो आप्त काम है, उन्हें हमारे किसी भी चीज की क्या जरूरत है। मिस्टेक है, कोई भी चीज पहली बात तो हमारी है ही नहीं, वो सब उनकी है। लेकिन हम जब उनको देते हैं तो हम भी उनके हो जाते हैं, हमारा प्रेम हमको ऑफर कर रहे हैं। तो ये भ्रम काफी समय लगा उनको बात समझने में। इस प्रकार भ्रमों के दूर हो जाने पर वह अपने अध्ययन में स्थिर हो जाता है। जैसे जैसे हमारा हृदय पवित्र होगा उतना और टेस्ट मिलता है, इसलिए फिक्स हो जाता है, रोज पढ़ना चाहेगा। तब उसे भगवत गीता के अध्ययन में रस आने लगता है, जिसकी व्याख्या मैं भी कर रहा था, अनुराग। इट इज ऑलवेज फ्रेश, हर दिन अच्छा लगता है और कृष्ण भावना भावित होने की अनुभूति होने लगती है। आगे बढ़ने पर वह कृष्ण के प्रेम में पूर्णतः अनुरक्त हो जाता है। यह जीवन की सर्वोच्च सिद्ध अवस्था है जिससे भक्त कृष्ण के धाम गोलोक वृंदावन को प्राप्त होता है, जहां वह नित्य सुखी रहता है। अब आप थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए। हम सभी की एक स्टेज थी जीवन में, इसी जीवन में, जिसमें भगवत गीता के प्रति कोई श्रद्धा नहीं थी। इज इट नॉट? कुछ नहीं था ना, नहीं पढ़ रहे थे, श्रद्धा नहीं थी, इसीलिए तो नहीं पढ़ रहे थे ना, कि रोज पढ़ते थे, नहीं पढ़ते थे। फिर भक्तों की संगति हुई तो हम लोग भगवत गीता पढ़ने लगे। अब हम रोज पढ़ते हैं। समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? ये एक प्रोसेस है जो सबके संग स्टैंडर्ड वे में होता है। जैसे हम भगवत गीता पढ़ते हुए भक्तों की संगति में श्रवण कीर्तन करते करते यहाँ तक पहुंचे हैं, ऐसे ही यही श्रवण कीर्तन करते करते भगवत प्रेम तक पहुंच जाएंगे और उससे गोलोक वृंदावन पहुंच जाएंगे। तो कोई आपको कहे कि भगवत गीता तो केवल शिशु शास्त्र है, इज फॉर बेबीज, तो उनसे बोलो हम कौन सा बड़े हुए हैं भाई, हम तो बेबी ही हैं। A baby's day out, baby's day out in Bhagavad Gita, ये बेबीज ओनली। लेकिन ये सब कहने की बात है, उनसे बोलो, उनसे पूछो, अच्छा हम तो बेबी हैं, सूर्यदेव भी बेबी हैं क्या? सूर्यदेव भी बेबी हैं क्या? मनु महाराज भी बेबी हैं? मनु से सारे मानव आए हैं, सारे बेबी तो उन्हीं से आए हैं, तो वह भी बेबी हैं। ऐसी बातें बोलते हैं, मत सोचिएगा, सब मत बताओ तो अब वो गोपियों वाली बातें पढ़ो, ये भगवद गीता क्या पढ़ रहे हो तुम, ये तो बच्चों का शास्त्र है।
लेकिन आप यहाँ क्या देख पढ़े हैं यहाँ पे? आप लोग के पास गीता होगी, आप लोग पढ़ लीजिएगा प्रभुपाद जी के तात्पर्य 8.28 लास्ट पैराग्राफ, कि जो गीता में रुचि ले रहा है तो रुचि लेगा तो रोज पढ़ेगा तो उसका प्रेम भगवान के प्रति बढ़ेगा और प्रेम बढ़ेगा भगवान की गोलोक वृंदावन की प्राप्ति होगी। तो कोई कहे कि हमें अब गोलोक वृंदावन के लिए कोई बहुत हाई किताब पढ़नी है, तो ये हाई किताब है भगवत गीता। और भक्त हैं जो ऐसे 40-50 साल भक्ति करते जा रहे हैं, वह भी नित्य प्रति भगवत गीता पढ़ते हैं। चौसठ माला जप करते हैं और भी अधिक माला जप करते हैं, वह भी नित्य प्रति भगवत गीता पढ़ते हैं। एक बहुत सीनियर डिवोटी बोले हैं, this is my survival manual in this world, I can not survive without Bhagavad Gita. ऐसा करके उन्हें बोला है। बहुत माला जप करते हैं, बहुत भक्ति करते हैं। जितना आप इसको पढ़ेंगे उतना और आपको रस अनुभव होगा और क्लैरिटी समझ में आएगी। So I just wanted to mention this point कि अनुराग पे मैं बोल रहा था कि भगवत गीता का अनुराग मतलब गोलोक वृंदावन जाने की योग्यता प्रमाण आपके सामने मैंने रख दिया। So and you have some taste, that's why you are visible every day. मुझे बाइनोकुलर्स लेकर ढूंढना नहीं पड़ता कि गया कहाँ। Devotees are coming. So keep like, keep like this and then let's see what happens. Hare Krishna will stop here. Shrimad Bhagavad Gita की जय, Srila Prabhupada की जय।